इस पर क्या कहा जा सकता है मैंने तो पहले ही कहा कि इसे जहलना पड़ा हमें और मुझे याद आ रहा है कि जिस जमाने में ये बात निकली थी उस समय प्रति दिन पत्रकारों में हमारे उपर लांचन कसे जाते थे हमारे बदनामी होती थी तरह तरह के लोगों की तरफ से गालियां पड़ती थी और एक दिन बाबुजी ने मुझे बुलाया और कहा बेटा तुमने कोई गलत काम तो महीं किया है उस दिन मुझे लगा कि यदि बाबुजी पीड़त हो गया है या इन सारी बातों को मानने लग गया है तब कहीं न कहीं ये बात अब बहुत कंभीर हो गई और मैंने उसी दिन निर्ड़ने किया कि मैं अपने नाम को इसके उपर जोए कि लांचन इसको अटाने के लिए लड़ूँ और उसके बाद हम तीन-चार विदेशी देशों में गए स्विट्जिलंड, स्वीडन और विलायत में जाकर के हमने कोट केस किया जिस पर हमें भी जाएगे